IBPS PO prelims में काफ़ी स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है क्योंकि वैकेंसीज आपकी इंक्रीज हुई तो बहुत सारे स्टूडेंट को अपॉर्चुनिटी मिली है मेंस के लिए। तो कैसे आप इसे ग्रैब करो और कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है लास्ट के डेज़ में तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक स्टूडेंट के लिए जो भी मेंस देने जा रहा है यहाँ पर और क्या क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी है तो पूरी वीडियो को देखिएगा। और कोई भी पार्ट स्किप मत करना, ठीक? तो फ़र्स्ट पॉइंट मैं स्टार्ट करती हूँ जीए से। तो जीए में देखो क्या है कि आप जैसे एसबीआई पीओ का पेपर देखें तो आपके मल्टीपल टाइप्स वाले क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले। तो इसके अकॉर्डिंग आप मेरी एक बात मानो, लास्ट के फोर मंथ्स की जीओ को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करो वीकली पीडीएफ से और थोड़ा सा उन पर फोकस्ड होकर करो। जो भी क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम का पार्ट बनते हैं उनको थोड़ा डीप में आपको करना है, ठीक? इसके लिए मैंने आपका एक काम आसान किया है, डेली अपने टेलीग्राम ग्रुप पर वीकली क्विज आज से स्टार्ट हो रही है at the rate banking smartly मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप इस पर कनेक्ट हो सकते हो। तो यहाँ पर सारे स्टूडेंट्स क्विज देंगे तो आपको डेली वीक्स प्रोवाइड किए जाएँगे। दिसंबर से हम लोग चलेंगे तो पीछे आपके जितने भी मंथ्स है सिक्स मंथ्स तक कवर करना है। पहले हम लोग फोर मंथ्स को कवर करेंगे डिफरेंट सोर्सेज से, उसके बाद हम लास्ट के टू मंथ्स पर जाएँगे। तो आप लोग उसमें आ सकते हो, अपियर हो सकते हो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आपके रीजनिंग और मैथ्स सेक्शन की, तो मैथ्स के लिए मैं आपकी कल से यूट्यूब पर एक सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ गाइज, टेन डेज की प्योर आपका S B I P O mains के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रिपेयर करें और एग्जैक्ट लेवल क्वेश्चंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। अब स्टूडेंट्स के बहुत ज़्यादा डाउट आते हैं कि मैम मैथ्स में अटैम्प्ट नहीं हो रहा, कैसे करना, तो हर एक चीज़ मैं आपकी वहाँ पर कवर करूँगी। दैट मीन्स आपको मैथ्स में बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है इन टेन क्लासेस से, तो इसको स्किप मत करना। यूट्यूब पर डेली नाइन पी एम पर होगी, कल से स्टार्ट हो रही, ठीक। इसके बाद बात आती है क्या कि मैथ्स सेक्शन को कैसे अटैम्प्ट करना है। पूरा एक पेपर मैं क्वांट का लाइव लेकर आऊँगी कि आपको कैसे अटैम्प्ट करना है एग्जाम हॉल में। जैसे S B I P O में काफ़ी स्टूडेंट को हेल्प मिली थी, सेम आपको I B P S P O के लिए भी मैं लेकर आऊँगी ताकि आप लोग अच्छा परफॉर्म वहाँ पर करो, ठीक। और बहुत खुश हूँ कि S B I P O में स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छे अच्छे अटैम्प्ट किए हैं। जहाँ पर लोग कह रहे हैं सात आठ नौ अटैम्प्ट, वहाँ पर यहाँ पर twelve plus eighteen plus students attempt करके आए, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक। तो बस जैसे बताओ वैसे करिएगा आप लोग, ठीक। इसके बाद बात आती है आपका इंग्लिश सेक्शन की। तो इंग्लिश में भी बहुत स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है कि हम कैसे पढ़ें। तो गाइस डेली एक सेक्शनल टेस्ट बांध लो अपना कि मेंस का मेरे को देना ही देना है, ठीक। तो उससे क्या होगा, आपको जो मेंस में क्वेश्चंस बनते हैं वो पता लगेंगे, और प्रीवियस ईयर जो आपके मेमोरी बेस्ड दो तीन साल के इंग्लिश के पेपर है उनको आप अच्छे से करोगे, ठीक है। चाहे वो S B I P O mains मिले आपको या फिर I B P S P O mains, दोनों के आपको अच्छे से खत्म करने हैं, ठीक, ताकि आप रियल लेवल से रूबरू हो पाओ यहाँ पर। अब बात आती है रीजनिंग सेक्शन का। तो रीजनिंग में अगर हम एसबीआई की बात करें, क्रिटिकल रीजनिंग थोड़ा ज़्यादा देखने को मिली, तो अगर आप इसमें कॉन्फिडेंट हो देन तभी आप इसकी तरफ जाओ, बाकी आप एक दो क्वेश्चन चाहो तो अटेम्प्ट कर सकते हो। बाकी मिसलेनियस पार्ट पर फोकस करिए अपना मॉक टेस्ट में और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जेन्युइन सजेशन है, मॉक टेस्ट में कुछ क्वेश्चंस आपके स्किप करने के लिए ही दिए जाते हैं तो आप उन पर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें, चाहे वो आपकी लॉजिकल डीआई हो, क्योंकि आप ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में अटैम्प्ट ही नहीं कर पाओगे जो आपका बहुत टाइम ले, ठीक। तो वहाँ पर क्वेश्चन आपको वही मिलेंगे जो डुएबल हो। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जो बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हैं क्वेश्चन तो उनको आप स्किप करें, उन पर टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि अब लास्ट टाइम बचा है तो डुएबल पार्ट पर आपको फोकस करना है। बाकी मैथ्स में क्या क्या डुएबल रहेगा मैं वो लाइव आकर आपको पूरा पेपर जैसे एसबीआई का बताया था वैसे इसके लिए भी बताऊंगी, ठीक। और बाकी नौ बजे वाली क्लासेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। अब बात आती अब बात आती है आपके डिस्क्रिप्टिव पार्ट की। तो डिस्क्रिप्टिव के लिए ऑलरेडी गाइडली ने आपको टेस्ट देने के लिए प्लेटफॉर्म पूरा गाइडली प्रोवाइड कर रही है, फ्री है। आप वहाँ पर जाके लेटर राइटिंग करो, फॉर्मल इनफॉर्मल, और आपको ऐसे सब कुछ टॉपिक मिलते हैं। बस आपको वहाँ पर जैसे वर्ड पर लिखते हो तो जितने वर्ड्स होते हैं उसमें लिखने की हैबिट डालिए। डेली आधा आधा घंटा एक घंटा आप इस पार्ट को दीजिए ताकि आप वहाँ पर गलती ना करो। और बहुत सारे स्टूडेंट अभी भी गलती करेंगे, इसमें भी आएगा कि मैम हमने नंबर नहीं डाला क्वेश्चन नंबर और हमने ऐसे ही लिख दिया, तो ऐसी गलतियां ना करें। बार बार आप लोग क्वेश्चन नंबर ज़रूर मेंशन करें जब भी आप रियल एग्जाम में अटैम्प्ट कर रहे हो, ठीक है। तो अभी से आदत डालो इन सारी चीज़ों की। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो सारे हमने कवर किए हैं गाइडली पर आपके डिस्क्रिप्टिव के, आप वहाँ जाओ आराम से टेस्ट दो, ठीक है। ऐप पे भी दे सकते हो, वेबसाइट वैसे तो वेबसाइट पर जाकर दो, because आपको लैपटॉप और वहाँ पर कंप्यूटर ही मिलेगा तो आपको कीबोर्ड की प्रैक्टिस टाइपिंग की होनी चाहिए, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके एग्जाम के लिए जो आपको करनी है अच्छे से। और एक काम ये कर सकते हो, अगर आप मॉक में नहीं ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील कर रहे हो तो आप गाइडली के पीडीएफ बंडल से प्रैक्टिस कर सकते हो, वहाँ पर वीडियो सोल्यूशन भी मिलेंगे, या फिर आप मॉक टेस्ट शुरू के दो तीन सबमिट करके दे दो, बट उसके बाद मॉक टेस्ट अटेम्प्ट ज़रूर करना। ये नहीं कि आप मॉक अटेम्प्ट नहीं कर रहे हो, रीज़न ये है आपको पता कैसे चलेगा कि आपके मार्क्स कितने आएंगे या फिर आप क्या क्या क्वेश्चन उसमें सेलेक्ट करने हैं, तो मॉक टेस्ट ज़रूर अटेम्प्ट करिए। लास्ट के डेज में मेंस के मॉक टेस्ट भी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके अलावा आप डेली नहीं दे पा रहे तो डेली आप सेक्शनल दो और ऑल्टरनेट आप मॉक टेस्ट ज़रूर अटेम्प्ट करो फुल लेंथ का, because वो इंपॉर्टेंट है, वहीं से आपको अपनी असली पोजीशन पता लगेगी। तो इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। बाकी आपको कोई भी डाउट हो आप लोग पूछ सकते हो। रुद्रा बैच है आपका कंप्लीट, अगर डीआई में प्रॉब्लम है आप उसे ले सकते हो। Rudra two point two arithmetic and miscellaneous का है, आप उसे ले सकते हो। और क्लर्क मेंस के लिए मैंने सेपरेट बैच लॉन्च किया है, आखिरी रास्ता रुद्रा का। तो जो डेडिकेशन के साथ क्लर्क मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो मैथ्स के लिए उसे ले सकते हो। गाइज आप रिजल्ट आपके सामने है, जो भी स्टूडेंट सेलेक्ट हो रहा है तो उनको फ़ायदा हो रहा है, that means कि आपको बस मेहनत करनी है, ठीक है। अपनी मेहनत में ऑनेस्टी रखिए और गिव अप मत करो, ठीक है। खुद को मोटिवेट रखो। उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि जब भी फ्रस्ट्रेशन लेवल फील हो तो आप अपने को ब्रेक दो थोड़ा सा, ठीक। बाकी सब अच्छा होगा, टेंशन मत लो, पढ़ो। और बाकी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो अगर जीए के लिए आपको डेली क्विज देना है, ठीक है। लिंक मैं कमेंट सेक्शन में सारी पिन कर दूंगी बैच की और आपके टेलीग्राम ग्रुप की। और नौ बजे रात को क्लास जो होगी उसमें जुड़ना मत भूलना। Bye bye, take care.